मैंने इसके बारे में पहले भी बताया है कि फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया ने हर स्टेट को ये अधिकार दिया है कि रजिस्ट्रेशन से पहले वे जो भी स्टूडेंट का एप्लीकेशन आता है उसकी काउंसलिंग कर सकते हैं और उसका स्क्रीनिंग टेस्ट ले सकते हैं। अब स्क्रीनिंग टेस्ट क्या होता है, ये बहुत ही सिंपल सी बात है और इसमें घबराने वाली कोई भी बात नहीं है। और इसकी शुरुआत सबसे पहले झारखंड से हुई थी, क्योंकि झारखंड में जो भी रजिस्ट्रेशन करवाने जाते हैं वहाँ पर उनका स्क्रीनिंग टेस्ट लिया जाता है रजिस्ट्रार के द्वारा, या रजिस्ट्रार जिसे कहते हैं उसके द्वारा लिया जाता है। और धीरे धीरे अब आसाम में, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार सभी राज्य इस रूल को फॉलो कर रहे हैं और स्क्रीनिंग टेस्ट रख रहे हैं जो भी फार्मासिस्ट का वहाँ पर रजिस्ट्रेशन करवाने आते हैं। अब अ, सबसे पहले मैं ये बता दूँ कि स्क्रीनिंग टेस्ट बहुत ही आसान होता है और इसमें कोई भी ऐसी घबराने वाली बात नहीं है अगर आपने ईमानदारी से अपना डिप्लोमा या डिग्री सर्टिफिकेट प्राप्त किया है। सबसे पहले पर्सनल इन्फॉर्मेशन पूछी जाती है कि ये ओरल में भी, ओरल रूप में पूछा जा सकता है या फिर लिखित रूप में ही पूछा जा सकता है। तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आपका नाम, आपके पिताजी का नाम, आपका एड्रेस, डेट ऑफ बर्थ, ये सारी जानकारी वो आपसे लेते हैं। उसके बाद आपको पूछा जाता है कि आपने कौन-कौन से सब्जेक्ट पढ़े हैं फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर में। उसके बाद जब आप ये सारी बात बता देते हैं तो उसके बाद आपसे ट्रेनिंग के बारे में पूछा जाता है कि आपने अपनी ट्रेनिंग किस हॉस्पिटल से की, और उसके बाद आपसे पूछा जाता है कि किस फार्मासिस्ट के अंतर्गत आपने अपनी फार्मासिस्ट की ट्रेनिंग की डी फार्म के लिए, जो तीन महीने की होती है या 500 घंटे की होती है। उसके बाद आपसे पूछा जाता है बेसिक क्वेश्चन। बेसिक क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि दो एंटीबायोटिक का नाम बताइए। उसके बाद आपसे पूछा जाता है कि दो एंटी कैंसर ड्रग्स का नाम बताइए या एक एंटी कैंसर ड्रग्स का नाम बताइए। उसके बाद आपसे पूछा जाता है कि आ, बताइए कि आ, हमारे ब्लड के बारे में उसमें कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं, बोन्स कितने प्रकार के होते हैं। इस तरह से फार्माकोग्नोसी से आपसे पूछा जा सकता है कि क्रूड ड्रग्स क्या होता है। इसके अलावा आपसे केमिस्ट्री से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि लिमिट टेस्ट क्या होता है, लिमिट टेस्ट किस किस मेटल का किया जाता है, इसमें कौन-कौन से प्रोसीड्यूर्स होते हैं, यानी बेसिक बेसिक क्वेश्चन जो आपको मैं खुद पढ़ाते आ रहा हूँ और इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। अगर मेरा आप लेक्चर देखते हैं रोज़ का दो से तीन मिनट का, तो आराम से ये स्क्रीनिंग टेस्ट पास हो जाते हैं। तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात है बेसिक इन्फॉर्मेशन पूछा जाना। उसके बाद आपसे ये भी पूछा जाता है कि ठीक है, आप लिख के बता दीजिए कि आपने कौन-कौन से सब्जेक्ट की पढ़ाई की है, यानी डिप्लोमा इन फार्मेसी में फर्स्ट ईयर में कितने सब्जेक्ट की आपने पढ़ाई की, सेकेंड ईयर में कितने सब्जेक्ट की पढ़ाई की। क्योंकि अगर कोई व्यक्ति पढ़ा होगा तो उसको कम से कम एटलीस्ट अपने सब्जेक्ट के बारे में जानकारी होगा। तो आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर कि अभी आसाम के गवर्नमेंट ने भी इसको लागू किया है, यानी वहाँ पे उन्होंने यूनिवर्सिटी को दे दिया गया है कि आप इस स्क्रीनिंग टेस्ट को कंडक्ट करवाइए। और स्क्रीनिंग टेस्ट पास करना बहुत ही आसान है, ये सिंपल क्वेश्चन है और जो भी क्वेश्चन मैंने बताया बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बता दिया, इससे कम ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए इससे घबराने की कोई भी बात नहीं है। और आपको बेसिक क्वेश्चन हमेशा तैयार करके रखने हैं, जैसे कि डाययूरेटिक ड्रग्स क्या होते हैं, उसके अलावा एंटी एलर्जी ड्रग्स क्या होते हैं, उसके अलावा एंटी कैंसर ड्रग्स के बारे में, यानी जो जो ड्रग्स मैं पढ़ा रहा हूँ आप उसके बारे में एक या दो ड्रग्स का नाम आप याद रखिए। इसके अलावा फार्मासिस्ट का रोल क्या होता है जब पेशेंट काउंसलिंग की बात आती है, सोशल फार्मेसी से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ब्रेस्ट फीडिंग का क्या रोल है एक बच्चे के लिए, उसका क्या महत्वपूर्ण योगदान है। इसके अलावा आपसे डोज कैलकुलेशन के बारे में पूछा जा सकता है। तो एक बहुत छोटी सी लिस्ट आप खुद से बना लीजिए, मैं भी दे दूंगा, इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है स्क्रीनिंग टेस्ट में। इसके अलावा आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।